जय हिंद, namskar dosto, मेरा नाम है नीतू और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel army gk in Hindi and army running पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं लाई हूँ चालीस क्वेश्चन, सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन मैं आज इस वीडियो में लाई हूँ। तो आपको जो है वीडियो को पूरा देखना है और सारे ही क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं ऑप्शन नहीं लाई हूँ, ऑप्शन टाइप नहीं है, सिर्फ आपको क्वेश्चन दिखेगा और उसका सीधा आंसर आपको देना है। ये नहीं कि यहाँ पे आंसर लिखा है तो अपने दिमाग का उपयोग आपको करना है, आपने कितना पढ़ा है उसका जो यहाँ पे टेस्ट आपको करना है कि आपकी कितनी तैयारी हुई है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। और दोस्तों, आप कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठ जाइए और जो क्वेश्चन नहीं आता है उसे ज़रूर नोट करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, भारत में उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में बनी पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत बार आपके एग्जाम में बना है। तो भारत में उन्नीस सौ इकतीस में बनी पहली सवाक फिल्म कौन सी थी? आलम आरा इसका बिल्कुल सही आंसर है, आलम आरा आपका बिल्कुल सही आंसर है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम न्यूट्रॉन रिएक्टर कामिनी कहाँ स्थित है? भारत का प्रथम न्यूट्रॉन रिएक्टर कामिनी कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है कलपक्कम। कलपक्कम आपका सही आंसर है। तो दोस्तों, आप बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। समाचारों में बहुचर्चित वाडा कोर्ट किससे संबंधित है? समाचारों में बहुचर्चित वाडा कोर्ट किससे संबंधित है? इसका आंसर है खेलों से। खेलों से संबंधित है तो आपका आंसर सही है, खेलों से संबंधित आपका आंसर होगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेंगे पर्यावरण से, साहित्य से, अलग-अलग ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो आपका जो वाडा कोर्ट है ये खेल से संबंधित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन सुनिए दोस्तों, भारत ने किस वर्ष और कहाँ हुए ओलंपिक खेल में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था? तो भारत ने किस वर्ष कहाँ हुए ओलंपिक खेलों में हॉकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था? इसका आंसर है उन्नीस सौ अट्ठाईस में, और ये कहाँ हुए थे? एम्स्टर्डम।
तो वर्ष 1928 में एम्स्टर्डम। तो आपका आंसर। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों आप अगर इन क्वेश्चनों में से 30 प्लस कर लेते हैं तो आप मानिए कि दोस्तों आपकी तैयारी तो ठीक है और आपको तैयारी और भी अच्छी अपनी करनी है। और दोस्तों इन क्वेश्चनों में से लगभग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में, तो ध्यान से इन क्वेश्चनों को याद करिए। तो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही आंसर है बेंगलुरु। बेंगलुरु आपका बिल्कुल सही आंसर है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय बेंगलुरु आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना कितनी कमानों में संगठित की गई है? भारतीय वायुसेना कितनी कमानों में संगठित की गई है? पांच आपका बिल्कुल सही आंसर है। ऑप्शन ऑप्शन आपको दिए होंगे छः सात दो तीन, इतना जितना भी आपको ऑप्शन दिए होंगे तो पांच आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने पहला ओलंपिक हॉकी स्वर्ण पदक कहाँ जीता था? इसका आंसर है एम्स्टर्डम में। अभी हमने क्वेश्चन अब पहले भी ऐसा ही किया था। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की किस महिला ने सर्वप्रथम मिस वर्ल्ड का खिताब जीता? तो ये क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है, किस महिला ने सर्वप्रथम मिस वर्ल्ड का खिताब जीता? तो रीता फारिया आपका आंसर है, रीता फारिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट है दोस्तों। भारत एवं पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा है वो है रेड क्लिफ रेखा, और इसके अलावा भारत और चीन के बीच है मैकमोहन रेखा। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो खेल से क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। क्रिकेट पिच की लंबाई होती है बीस दशमलव एक दो मीटर, बीस दशमलव एक दो मीटर। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चनों की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाले प्रथम भारतीय कौन था? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनने वाला प्रथम भारतीय था नरेंद्र सिंह आपका, नगेंद्र सिंह आपका आंसर है, नगेंद्र सिंह। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो कंबोडिया आपका आंसर है। संसार का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? कंबोडिया।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? ये क्वेश्चन भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? चार वर्ष आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, भारत में वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च कौन सा पुरस्कार है? भारत में वीरता के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च कौन सा पुरस्कार है? परमवीर चक्र आपका आंसर है, परमवीर चक्र। तो ये क्वेश्चन हाल ही में हुए एग्जामों में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। जो आपका जिस दिन आपका army gd का पेपर जो कैंसिल हुए थे उसी दिन जो पेपर हुए थे अगले जो अदर पोस्ट थी उन उनके जो एग्ज़ाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन जो पूछा गया था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पंकज आडवाणी कौन से खेल से संबंधित है? ये क्वेश्चन पुराने आर्मी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है आपका, क्योंकि आपसे रिपीटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है। पंकज आडवाणी कौन से खेल से संबंधित हैं? तो बिलियर्ड आपका आंसर है, बिलियर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी के किस उपन्यास से लिया गया है? राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी के किस उपन्यास से लिया गया है? आनंद मठ आपका आंसर है, आनंद मठ। राष्ट्रीय गीत क्या है? वंदे मातरम। तो ये किस उपन्यास से लिया गया है? आनंद मठ, जिसकी रचना की है बंकिम चंद्र चटर्जी ने। तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखिए, बने रहिए वीडियो के साथ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा आपका आंसर है, अप्सरा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई कौन है? प्रथम भारतीय नारी जो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल हुई, इसका आंसर है बछेंद्री पाल। बछेंद्री पाल आपका आंसर है। और विश्व में प्रथम कौन थी? तो जुनको तबाई, जो जापान की थी। अगला क्वेश्चन है, बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? बोरलोग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इसका आंसर है पक्षी विज्ञान। पक्षी विज्ञान आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नेशनल स्कूल ऑफ डिजाइन कहाँ स्थित है? नेशनल स्कूल ऑफ डिजाइन कहाँ स्थित है? इसका आंसर है Pune. National school of design कहाँ स्थित है? पुणे आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट, भारत रत्न अलंकरण सर्वप्रथम किसे प्रदान किया गया? भारत रत्न अलंकरण सर्वप्रथम किसे प्रदान किया गया? तो सी राजगोपालाचारी आपका आंसर है, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी।
अगला क्वेश्चन है, एक किलो बाइट कितने बाइट्स के बराबर होता है? दस सौ चौबीस बाइट्स आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, दूरदर्शन द्वारा रंगीन टेलीविज़न की शुरुआत किस वर्ष से की गई? तो ये वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है। दूरदर्शन द्वारा रंगीन टेलीविज़न की शुरुआत हुई थी वर्ष उन्नीस सौ बयासी में, वर्ष उन्नीस सौ बयासी में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार कहाँ स्थित है? तो ये क्वेश्चन भी आपका वेरी से वेरी इंपॉर्टेंट है। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार स्थित है दिल्ली आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन, शक संवत कब प्रारंभ किया गया? शक संवत कब प्रारंभ किया गया? तो अठहत्तर ईस्वी, सेवेंटी एट, अठहत्तर ईस्वी आपका आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर रैंक का अधिकारी नौसेना के किस ऑफिसर के समान रैंक का होता है? वायुसेना के फ्लाइंग ऑफिसर रैंक का अधिकारी नौसेना के किस ऑफिसर के समान रैंक का होता है? तो ये तो आपको पता होना चाहिए, इसका आंसर है लेफ्टिनेंट। ये आपको बिल्कुल ही आना चाहिए, लेफ्टिनेंट आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों। तो दोस्तों आपको क्वेश्चनों में से कितना आ रहा है ये भी आप नोट करते चले जाइए, और जो क्वेश्चन नहीं आता है उसे तो आप ज़रूर ही नोट करें। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसने लिखी? ये पुस्तक काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ऑटोबायोग्राफी किस किसने लिखी ये पुस्तक? तो इसका आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू की पुस्तक है ऑटोबायोग्राफी। अगला क्वेश्चन है, पोंगल उत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो ये क्वेश्चन भी आपका वेरी से वेरी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा दीजिए इस क्वेश्चन पर। पोंगल उत्सव का संबंध किस राज्य से है? इसका आंसर है तमिलनाडु। तमिलनाडु आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन कब एवं कहाँ से प्रारंभ किया गया? आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ आयोजन कब और कहाँ से प्रारंभ किया गया? तो इसका आंसर है अठारह सौ छियानवे एथेंस से। वर्ष अठारह सौ छियानवे एथेंस आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? इस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तिरुवनंतपुरम।
अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन है? नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि कितनी वर्ष होती है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि कितने वर्ष होती है? नौ आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बिहू का संबंध किस राज्य से है? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन है। बिहू का संबंध किस राज्य से है? असम आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामास्की किस देश के नागरिक हैं? शतरंज खिलाड़ी हैं गाटा कामास्की, इस ये किस देश के नागरिक हैं? तो अमेरिका के ये हैं, अमेरिका के हैं गाटा कामास्की, तो शतरंज खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, जियाना किस देश की संसद है? संसद एजेंसी है। जियाना किस देश की संवाद एजेंसी है? संवाद एजेंसी है तो जिम्बाब्वे आपका आंसर है। जियाना संवाद एजेंसी है जिम्बाब्वे की। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन छत्तीसवां क्वेश्चन है, देश में सबसे ज़्यादा एटीएम बैंक किस बैंक के हैं? देश में सबसे ज़्यादा एटीएम किस बैंक के हैं? तो ये इसका आंसर आप अपने अंदाजे से भी लगा सकते हैं। इसका आंसर है एस बी आई। देश में सबसे ज़्यादा एटीएम किस बैंक के हैं? एस बी आई आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? ग्रैंड मास्टर शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? शतरंज आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में थॉमस कप दिया जाता है? तो पहले तक आपसे पूछा जाता था कि थॉमस कप का संबंध किस खेल से है। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है किस अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में थॉमस कप दिया जाता है। इसका आंसर है बैडमिंटन, आपका आंसर है बैडमिंटन। अगला क्वेश्चन है, भारत एवं रूस के आपसी सहयोग से निर्मित भारत की पहली क्रूज मिसाइल कौन सी है? तो इसका आंसर है ब्रह्मोस, आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? इसका आंसर है जापान। जापान आपका आंसर है। तो दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन। उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से किया होगा। तो दोस्तों इन क्वेश्चनों में से अगर आपने तीस प्लस कर दे तो आपके तैयारी बहुत अच्छी है, आपको सिलेक्शन से कोई रोक नहीं सकता। और दोस्तों आपके आज चालीस क्वेश्चन हो गए, इसमें से आपको लगभग क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो अगर आप इन क्वेश्चनों में से कर ले जा रहे हैं तो आपका जो सिलेक्शन है वो बहुत करीब है। और इन क्वेश्चनों को करके आपको ये फ़ायदा होगा कि अगर आपको ऑप्शन ना भी आप देखें तो आपको ये आ जाएंगे। और दोस्तों इसमें ज़्यादा क्वेश्चन आपको अगर ऑप्शन नहीं होगा तो आपको ज़्यादा क्वेश्चन आप कर सकते हैं, क्योंकि वीडियो भी काफ़ी लंबी नहीं होगी और हम ज़्यादा क्वेश्चनों को कवर भी कर लेंगे। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।